आप सभी चात्रों का स्वागत है सभी चात्रों से निवेदन है कि ओरिंटल हाई सेकंडरी स्कूल की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो और उसके बाद लाइक करो और खास करके उसको सेर करना न भूले मैं कुरिशी कुलाम दस्तकिर कक्षा तस विसे हिंदी आज हम कावी नमबर पांच जिसका नाम है मीरा के पद इसकी कविये त्री है मीरा भाई उसकी बात करेंगे कावी नमबर पांच जिसका नाम है मीरा के पद उसकी कविये त्री है मीरा भाई उसकी बारे में आपको कुछ जानकारी दे दू स्रीकुस्रा प्रैम की अननियक गाई का मीरा का जन्म जिल्ला जोदपूर मेर्टा जिसे मेर्वा के नाम से जाना जाता है उसके निकट कुड़की गाउं में मेर्टा महराज के छोड़े भाई रजन सी राठो के यहां हुआ था उनकी एक पात्र संतान थी मीरा जब के मीरा जब केवल दो वर्सकी थी गिमृति हो गई इसलिए उनके दादा राव दुदा उन्हें मेर्टा ले आए और अपनी देखरिक में उनका पालन पोस्ण किया दुदार आओ स्वयम वेश्रम भक्त थे मीरा बाई का जन्म इस विसन 1488 के लगभख हुआ था इत्यास में कुछ जगा ये मिलता है कि मीरा बाई ने तुलसिदास को गुरू बना कर राम भक्ती भी की है कुछ भक्त मीरा ने राम भजन भी लिखे हैं हाला कि इसका स्पष्ट उलेक नहीं मिलता लेकिन कुछ इतिहास का की मीरा बाई और तुलसिदास के बीच पत्रों के जरिये सववाद हुआ था माना जाता है मीरा बाई ने तुलसिदास जी को पत्र लिखा था कि उनके घरवाले उन्हें कुछन की भक्ती नहीं करने देते स्टी कुछन को पाने के लिए मीरा बाई ने अपने गुछ तुलसिदास से उपाय मांगा था तुलसिदास के कहने पर मीरा ने कुछन के साथ ही राम भक्ती के भजन लिखे है सबसे प्रसीद भजन है पायो जी मैंने राम रतन पायो जो इस काव्य में इसके पद भी है जोदपुर के राथोड रतनसी की इकलोटी पुत्री मीरा भाई का मन बदपन से ही कुष्ण भक्ती में लग गया था मेरा भाई के बालमन से ही कुष्ण की छबी बसी थी इसलिए योवन से लेकर मृत्य तक उन्होंने कुष्ण को ही अपना सब कुछ माना उनका कुष्ण बश्पन की एक घटना की वज़े से अपने चरम सीमा पर पहुँचा था इनके पड़ोस में किसी धनवान व्यक्ती के यहां बारत आई थी सभी इस्तियां चट पर खड़ी होकर बारत देख रही थी मीरा बाई भी बारत देखने के लिए चट पर आ गई बारत को देखकर मीरा ने अपनी माता से पुछा कि मेरा दुल्हा कौन है इस पर मीरा बाई की माता ने उपहास याने हासी में बगवान सी कुछन की मुरद देखर कहा कि यही तुम्हारा दुल्हाए यह बात मीरा बाई के बाल मानस में एक गांड की तरह समा गई और वे कुछन को ही अपना पती समझने लगी मीरा बाई का भोजरा से विवा हुआ उसकी विवे बात को बात बता दूँ विवाई यहोग्य होने पर मीरा बाई के घरवाले उनका विवा करना चाहते थे मीरा बाई की इच्छा की विरुद जाकर उनका विवा मेवाड के राजा राणा संगा के जैस्त पुत्र राजकुमार भूचरत के साथ कर दिया गया उनके पती 1518 में दिली सल्टनत के सासन सासकों से युद्ध करते हुए गाहिल हो गए और 1521 में उनकी मृत्य हो गई उनकी मृत्य के बाद मीरा की भक्ती दिनो दिन बढ़ती गई मीरा मंदीरों में जाकर स्रीकृस के मृत्य के सामने गंटों तक नास्ती रहती थी मीरा बाई की कृष्ण भक्ती उनके पती के परिवार को अच्छा नहीं लगा उनके परिवार जनों ने मीरा को कहीं बार इस देकर मानने की भी कौशिस की लेकिन स्रीकृस्ण की कृपा से मीरा बाई को कुछ नहीं हुआ विवा के कुछ साल बाद ही मीरा बाई के पती भोजराज की मृत्य हो जाने के बाद पती की मौत के बाद मीरा को भक्त भोजराज के साथ सती करने का प्रयास किया गया लेकिन वह इसके लिए या नहीं हुई इसके बाद मीरा वृंदावन और फिर्द्वारी का चली गई वहाँ जाकर मीरा ने कुष्ण भक्ती की और जोगन बनकर साधू संतों के साथ रहने लगी कहते हैं जीवन भर मीरा बाई की भक्ती करने के कारण उनकी मुर्थिय श्री कुष्ण की भक्ती करते हुए हुई थी माहिशार वर्ष इस्विशन 1547 में द्वारका में वह कुष्ण भक्ती करते करते स्री कुष्ण की मुर्थि में समा गई थी और कुष मानिताओं की बात कर दू मानिता है कि मीरा पुर्वजनम में पुरुंदावन की एक गोपी थी और उन दिनों वह राधा की सहली थी वे मन ही मन भगवान स्री कुष्ण से प्रह्म करती थी गोप से विवा होने के बाद भी उनका लगाओ स्री कुष्ण के प्रती खमना हुआ और कुष्ण से मिलने की तड़ब में ही उन्होंने प्रहण त्याग दिये बाद में उसी गुबी ने मीरा के रूप में जन्प लिया वर्सी का मायरा गीत गुवीन टिका राग गुवीन एवं राग सौर्था के पद नामक गरंथों की रचना की है मीरा बाई के भजनों वो गीतों का संकलन मीरा बाई की पदावली में किया गया है उन्होंने अपने पदों की रचना मिश्रित राजस्तानी भासा की साथ साथ विशुद व्रुच भासा में साहितिय में भी किया है उन्होंने भक्ती की भावना में कवीत्री के रूप में ख्याती प्राप की उनके विरह गीतों में संकालीन कवियों की तुल्ना में भेक्ता देखने को मिलती है उन्होंने पदों में शुरुगार और सांत रसका विशेश रूप से प्रयूप किया मादुरिय भाव उनकी भक्ती में प्रधान रूप से मिलता है वो अपने इस्त देव कुष्ण की भावना प्रेतम अत्वापती के रूप में करती थी वे कुष्ण की दीवान की दीवानी थी और रिदास को अपना गुरु मानती थी आगे हम मेरा के पद में पहले पद की बात करेंगे पहले पद की दो पंक्तियां मेरे तो गिर्धर गोपाल दूसरा न कोई दूसरा ना कोई साधो सकल लोक चोई में तो गिर्धर गिर्धर यहाँ पर भगवान कुष्ण जो है उनका एक नाम जिन्हें गिर्धर या गिरिधारी भी कहते है एक गिर्धर या गिरिधारी नाम क्यों पड़ा उसकी मैं बात बता दू उन्दावन में गोवर्धन नाम का एक परवत है पुराणों के अनुशार कुरुस्वन ने एक बार राजा इंद्र जो देवों के देव कहलाते हैं उनके कोप से याने की प्रक्रोप से वरज भुमी जबुमी की रक्षा करने के लिए गोर्धन परवत जो है उसको अपनी उमली पर उठा लिया था यानि के देवों के देव इंद्र राजा जो है उन्होंने वरज भुमी जो है उनको एक स्राब दिया था और उस स्राब के तौर उपर उन्होंने ये वरज भूमी जो है उसके अंदर वरसा की सरवात की थी इतना वरसा भेजा कि ताकि वरज भूमी जो है उस वरसा के पानी में डूब जाए लेकिन भगवान सिर्कुष्ण जो है उन्होंने गौर्दे नाम का जो परवत था उसको अपनी उंगली पर उठा लिया था और उठा कर वरज भूमी जो है उसकी इंदर के प्रक्रोप से बचा लिया था इसलिए उनका नाम गिर्धर या गिर्धारी के नाम से जाना जाता है उनका नाम तब से ये गिर्धर या गिर्धारी पड़ा है आगे हम बात करेंगे, मेरे तो गिर्दर गोपाल दूसरी, दूसरा न कोई, साधो, सकल, सकल का मतलब होता है सभी, लोक, लोक का अर्थोता है संसार, दुनिया, जोई, इसका अर्थोता है देख लिया, यहाँ पे इस पद में कवे मेरा भाई कहना चाहती है, मेरा भाई कहती है कि जिसने गिरी यानी परवत को उठा लिया था, वही स्रीकुष्ण मेरे जीवन के एक मात्र आधार है, हे माहनुभवो मैंने सारा संसार छान मारा, स्रीकुष्ण के अतिरिक्त मेरा कोई दूसरा नहीं है, मेरे तो सिर्फ स्रीकुष्ण ही है, स्रीकुष्ण के सिवा दूसरा कोई नहीं है। आगे पद है भाई छोड़िया बंदू छोड़िया छोड़िया सगा सोई सादू संग बैठी बैठी लोग लज्जा खोई यहाँ पर छोड़िया क्या अर्थ होता है छोड़ देना तियाग देना सगा इसका अर्थ होता है सगे रिष्टेदार शोई इसका अर्थ होता है ववी सादू इसका अर्थ होता है संत महात्मा शंग इसका अर्थ होता है साथ लोक लाज इसका अर्थ होता है सांसारिक लाज जिसे सर्म भी कहा जाता है खोई इसका अर्थ होता है गवादी खोजाना इसका अर्थ होता है गवादेना इस पद में कवी मीराबाई कहती है कि भगवान स्रीक कुछन के लिए मैंने अपने भाई बंधू याने भाई तथा सभी सगे रिष्टेदारों को छोड़ दिया है और सादू संतों के पास बाइट कर लोक लाज खोदी है आगे पद है भगत देख राजी हुई जगत देखी रोई अन्सुवन जल सींच सींच प्रेम बेली बोई यहां पर भगत का अर्थोता है इस्वर की भक्ती करनी वाले लोग राजी इसका अर्थोता है आनंद खुश जगत जगत का यहां अर्थोता है सांसारिक्ता में लिप्त व्यक्ती अन्सुवन इसका अर्थोता है आंसुओ के प्रेम बेली इसका अर्थोता है प्रेम रूपी लता लता यानि जो वेल होती है उसे कहते हैं बोई बोई का अर्थोता है बोना कवी कवी इतरी मीरा बाई इस पद में कहना चाहती है के सांसारिक्तियों को देखकर मुझे रोना आता है और भगवान के भक्तों को देखकर मुझे आनन्द होता है गिरधर गुपाल के विरह में दिरंतर बहते हुए आंसुों के जल में मैंने इस प्रेम रुपी लता को रोपा है और साती सात उसको सीचा भी है आगे पद है दधी मती तुद काड़ी लियो दार देई छोई राणा वीस को प्यालो भेजियो पी य मगन हुई यहां पर दधी का अर्थोता है देही मती इसका अर्थोता है मत कर दुरूत इसका अर्थोता है घी काड़ी इसका अर्थोता है निकाल कर डार देई इसका अर्थोता है फैंक दी या एक और रख देना छोई इसका अर्थोता है मतानी भेजियो इसका अर्थोता है भेजा पिय इसका अर्थोता है पीकर मगन इसका अर्थोता है मगन तलीन हो जाना मगन हो जाना यहाँ पर कवी मीरा भाई कहती है कि जैसे दैं को मत कर गी निकाल लेने के बाद मथानी को एक और रख दिया जाता है वैसे ही मैंने इस भव सागर का मन्थन कर स्री कुष्ण के प्रेम रुपी आर्ट तत्व को इकत्र कर लिया है और सांसा रिक्ता को किनारे रख दिया है मीरा भाई कहती है कि राणा ने जहर का प्याला बेजा था पर उसे मैंने खुशी-खुशी पी लिया मीरा का पहला पत उसके अंधिम पत की बात कर दूँ अब तो बात फैल गई जाने सब कोई मेरा राम लगन लागी होनी होई सो होई यहां पर जाने इसका जान गए राम लगन लागी इसका आर्थोता है बगवान से लगन लगना होनी इसका आर्थोता है होनी होई सो होई इसका आर्थोता है जो होना हो हो यहाँ पे इस पद में कवै मीरा बाई के determination है कि अब तो सी कुर्शा से उनके प्रेम की बाद चारों और फैल चुकी है और इस बात की सबको जानकारी हो गई है मीरा बाई कहती है कि अब तो भगवान से उनकी लगन लग गई है जो होना होगा वही होगा मीरा के पत, इसमें दुश्रे पत की बात करेंगे पायो जी मैने राम रतंदन पायो वस्तु अमुलक दी मेरे सत्गुरू कर्क किर्पा अपनायो जन्म जन्म की पूंची पाई जग में शबे खोवायो खर्चे नहीं कोई चोन लेवे दिन दिन बढ़त सवायो सत की नाव खिवतिया सत गुरू भव सागर तरी आयो मीरा के प्रभु गिर्धन नागर हर्की हर्की चस्कायो अब इसको हम एक एक पंक्ती के सब आने अंदर आने वाले सब्दात की बात करता हूँ मैं पायो इसका अर्थोता है पाया रतन इसका अर्थोता है रतन वस्तु अमोलक दी मेरे सत गुरू कर किर्पा अपनायो इस पंक्ती में अमोलक इसका अर्थोता है अमोलिय दी इसका अर्थोता है दिया किर्पा इसका अर्थोता है कुरुपा अपनायो इसका अर्थोता है अपना लेना स्विकार कर लेना जनम जनम की पूंची पाई जग में सबे खोवायो यहाँ पे पूंची इसका आर्थोता है धन सबे इसका आर्थोता है सब खोवायो इसका आर्थोता है खो दिया खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे दिन दिन बढ़त सवायो यहाँ पे खर्चे इसका आर्थोता है खर्चोना, लेवे इसका आर्थोता है ले, बढ़त इसका आर्थोता है बढ़ती है, बढ़ना, सवायो इसका आर्थोता है सवाई आगे सत्की नाव खिवतिया सत्गुरु भव सागर तरियायो यहाँ पे सत्का अर्थोता है सत्य खिवतिया इसका अर्थोता है नाव खेने वाला यानि जो नाव चलाता है उसे खिवतिया कहा जाता है यानि इसका अर्थोता है संसारुपी सागर तरी आयो इसका अर्थोता है पाप कर लिया दुसरे पत की छेली पंक्ती की बात करो मिहरा के प्रभू गिरिधर नागर हर्की हर्की जस गायो इसका अर्थ यहाँ पे नागर इसका अर्थोता है चतूर हर्की इसका अर्थोता है हर्स जस इसका आर्थोता है यस यहाँ पर इस पद में कुछ महावरे भी है पूंजी पाना इसका आर्थोता है धन कमाना सवाया बढ़ाना इसका आर्थोता है बहुत अच्छा बहुत अच्छा लाब होना बहुत सागर तरना इसका आर्थोता है जीवन मृत्य के फेरे से यस गाना इसका आर्थ होता है किसी की बढ़ाई करना इस दूसरे पद में कभी मेरा भाई कहना चाहती है कि मैंने इस्वर रुपी रत्न प्राप्त कर लिया है मैं सद्गुरू ने मुझ पर कुरूपा करके यह अन्मोल रत्न मुझे दिया है मैंने यह अन्मोल रत्न अपना लिया है मैंने इस संसार में अपनी लाज त्याग दी है और अब जन्म जन्मानतर की यह पूझी पूझी पाली है यह ऐसी पूझी है जो न तो खर्ष होती है और न कोई चोर इसे चुरा सकता है इतना ही नहीं इसमें रोज सवाई वृद्धी होती रहती है याने रोज बढ़ती रहती है मेरा भाई कहती कि सच्चाई की इस नाव पर सवार हो कर मैंने अपने सदगुरू रूपी खिवन हार के साथ संसार रूपी सागर पार कर लिया है मीरा खुश होकर अपने भगवान कुश्ण का गुंदान करती है मीरा के मीरा के पद उसमें आगे हम तीसरे पद की भात कर लें लोग कहें मीरा भई बावरी सास कहें कुल नासी रे जहर का प्याला रानाजी ने भेजा बीवत मीरा हासी रे में तो अपने नानायर की हो गई आप ही दासी रे मीरा के प्रभु गिर्धर नागर बेग मिलो अवी नासी रे इस पद के अंदर जो पंक्तियों में आने वाले सब्दार्थ हैं, उसकी में बात कर लूँ पग गुंगरु भांद मीरा नाची रे, पग गुंगरु भांद मीरा नाची पग गुंगरु यहां पर पग इसका अर्थवता है पैर लोग कहें मीरा भई बावरी, सास कहें कुल नासी रे, यहां पर कहें इसका अर्थोता है कैते हैं, भई इसका मत्रब होता है हो गई, बावरी इसका अर्थोता है दीवानी, कुल नासी इसका अर्थोता है कुल, यानि परिवार का विनास करनी वाली जहर का प्याला रानाजी ने भेजा पिवत मीरा हासी रे यहां पर पिवत इसका आर्थोता है पीते हुए हासी इसका आर्थोता है हस पड़ी मैं तो अपने नारायन की हो गई आप ही दासी रे यहाँ पर नानायन इसका अर्थोता है स्रीकुर्ष्ण भगवान, आप ही इसका अर्थोता है स्वयम ही, दासी इसका अर्थोता है सेवी का. खेली पंक्ती, मीरा के प्रभु गिर्धर नागर बेग मिलो अवे नासी रे, यहाँ पर बेग इसका अर्थोता है सिद्र, अवे नासी इसका अर्थोता है जिसका नास नहो, वो यानि इस्वर. स्थेले पद में कभी मीरा बाई कहना चाती है, कि भगवान कुष्ण के प्रह्म में दीवानी हो गई है, वे अपना सब कुछ भूल गई है, वे अपने पेरों में घुंगरू भांद कर भगवत गीता में लीन होकर नाच रही है. लोग मेरा बाई का यह रुप देखकर कहते हैं, कि वो पागल हो गई है, मेरा बाई की सास कहती है, कि वो उनके कुल का अस्तित्व समाप्त करने वाली कुल नासी हो गई है. यह सब देखकर राणा ने मीरा को मारने के लिए जहर से भरा हुआ प्याला उनको भेजा, पर मीरा बाई निस्सिंत होकर वो जहर भी हस्ते हस्ते पी गई. मीरा बाई कहती है कि उन्होंने अपने आपको भगवान स्री कुश्ण को समर्पित कर दिया है और वे उनकी दासी बन गई है. मीरा बाई कहती है कि हे गिरिधर्धारी, भगवान कुश्ण आप अजर अमर हैं, हे प्रभु, आप मुझे सिद्र दर्सन दीजिये. यहाँ पर कावी नमबर पाँच जिसका नाम था मीरा के पद यहाँ पर पूरा होते हैं कावी नमबर पाँच मीरा के पद यहाँ पर पूरा हुआ इस पद में आने वाले कुछ व्याकन की बात कर लो सबसे पहले विलोम सब्द की बात कर लो साधू इसका विलोम सब्द होता है औसाधू आसू इसका विलोम सब्द होता है मुस्कान प्रेम इसका विलोम सब्द होता है दुणा विस इसका विलोम सब्द होता है अमरोद चोर इसका विलोम सब्द होता है सावकार तेरना इसका विलोम सब्द होता है टूबना दासी इसका विलोम सब्द होता है स्वामीनी खर्च इसका विलोम सब्द होता है अमदानी हसी इसका विलोम सब्द होता है रुलाई प्रेम इसका विलोम सब्द होता है द्रोना इस पद में आने वाले कुछ समास के प्रकारगी भी बात कर लो गिरिधर इसका समास का प्रकार होता है तत्पुरुष समास साथू संक तत्पुरुष समास प्रेम बेली करमधरे समास अमोलक बहुविरीही समास भहुसागर करमधरे समास गोपाल तत्पुरुष समास रामरत्न करमधारे समास लोकलाज तत्पुरुष समास पुलनासी तत्पुरुष समास अविनासी बहुविरी समास हब कुछ इस पद में आने वाले सब्द सम्हों के लिए कि सब्द की भी बात कर लूँ अच्छा सच्चा व्यक्ती साधू, भक्ती करनी वाला भक्त, नाउ चलानी वाला खेवतिया, पावों से पहननी का एक गहना गुंगरू, गिरी को धारन करनी वाला गिरी धर, गायों को पालनी वाला गोपाल, जिसका कोई मुल्य न हो अमोलक, नदी आदी पार करनी का साधन, नाउ, ग्याकर पुरा होने के बाद, आपको गुरू कारियों करना है, गुरू कारियों में जो पदों में आने वाले सब्दों के जो औरत बताए हैं, उस सब्द की, साथी ही साथ, कुछ महावरों की भी मैंने बात की है, तो उस महावरों के अर्थ देकर, उसको वाक्यों में प्रयोग करना है, उसके बाद मैंने कुछ आपको विलॉम सब्द भी समझाये हैं, उस विलॉम सब्द भी आपको लिखना है, समास उसके प्रकार को भी बता कर लिखना है, सब्द सम्हों के लिए एक सब्द वो भी आपको लिखना है और पाठिय पुस्तक के अंदर कव्य पूरा होने के पाथ स्वाधे के जो प्रस्ण है उस स्वाधे के प्रस्ण के उत्तर भी आपको आपकी नौर्ट में लिखकर रखना है स्वाधे के प्रस्ण के उत्तर में पांच प्रस्ण है उसमें पहला प्रस्ण है निम्ले लिखित प्रस्ण के एक एक वाकिय में उत्तर लिखना है उसमें पांच प्रस्ण है उस पांच प्रस्ण के उत्तर लिखना है निम्ले लिखित प्रस्ण के दो तीन वाकिय में उत्तर दीजिए उसके अंदर भी तीन प्रस्णा है उस तीन प्रस्णा के उत्तर लिखना है चौथा प्रस्णा उची जोड बनाईए और बह विभाग दिये हैं और किस सामने बह उसमें करम के अनुसार आपको जमा कर देना है पांचमा प्रस्णा है आश्रेश पस्टि कीजिए उस जनम जनम की पुझी बाई, जग में इस अबे खुवायो, इसका आर्थप समझाना है आपको, दूसरी पंक्ति है सत्की नाव किवतिया, सत्गुरु भवसागर तरियायो, यह जो पंक्ति है इसका भी आपको आर्थप देकर समझाना है, यह गुरुकारिया आपका रहेगा, इस गुरुकारिया को आप अपनी नोटबुक में लिख कर रखना, जब समाया आएगा, तब आपकी नोटबुक में गुरुकारिया जो है, हो जाचा जाएगा,